आप working woman हो या हो housewife, हम सभी चाहते हैं कि हमारा घर, पती, बच्चे, फैमली ओर्गनाइज रहे और हमारी life काफी soothing चले और ऐसा तभी हो सकता है जब आप खुद को ओर्गनाइज करें मैंने आप लोगो कई वीडियों में बता कि आप अपने घर को कैसे ओउनाइज कर सकते हैं, अपने kitchen को कैसे अपने professional life को कैसे ओउनाइज कर सकते हैं, बट इन सभी का मूल मंद्र बस इतना है कि आप अपने आप को सबसे पहले ओगनाइज करें आज के इस वीडियो में मैं आपके शार शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे आइडियाज जो आपके लाइफ को काफी ज़्यादा स्मूथ करेगा प्लस हो मेकिंग आपके लिए बिल्कुल स्ट्रेस फ्री हो जाएगी तो चलिए बिना देरी करते वे आज का ये बहुत ज़ादा इंक्रस्टिंग सा वीडियो आपके स्टार्ट करते हैं जैसा कि दिन हमारा कैसा जाएगा ये हमारे सुभा पे डिपेंड करता है इसलिए हमें सुभा जल्दी उठने की कोसिस करना चाहिए अगर आपको अपने आप के लिए टाइम चाहिए या अपने पैशन या होबी को कुछ फॉलो करना है तो आप घर के सभी लोगों की उठने के मातर आदे घंटे पहले उठे यह जो आदे घंटे का समय है यह कंप्लीटली आपका रहेगा और इस समय आप अपने आपको भी टाइम देख सकते है बाकि जब बच्चे उठ जाएंगे पती उठ जाएंगे तो उन्हें आफिस बेजना स्पूल बेजना यह सब तो दिन भर चलता रहेगा जैसा कि सुबह मैं अपने बॉड़ी को थोड़ा सा टाइम देती हूँ थोड़ा से एक्सराइज और योगा वेगर करती हूँ मेरे लिए यह सारे चीजे इतनी जड़ादे इजी इसलिए हो जाती है क्योंकि मैं अपने पूरे दिन का यानि एक एक मिनट का सिद्धूल तै है कितने बजे उठना है कितने देर एक्सराइज करना है किते देख खुद को टाइम देना है किते देर ब्रेक्पस्ट पनेगा यह सब मैं आप लोग को आज दिखाने वाली हूँ और यह है मेरे फुल डे का रूटीन आप देख सकते हैं कि सु आप लिए समय करते है और जब आरफ सोके उठ जाता है तो उसके साथ थोड़े देख खेलने जाती हूँ या तो कभी इंडौर खिला या तो कभी आउडर खेला एंड इसे पढ़ाने के बैखती हूँ तो ये मेरे फुल डे का रूटीन है, एक एक मिनट मेरा इधर से उधर कभी भी नहीं होता है, और ये ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि मैं अपने खुद के रूल को बहुती स्ट्रिक्ली फॉलो करती हूँ. अब जैसा कि हम सभी अपने घर को और खुद करने के लिए अगर अपने तै किया है, तो और आपको वो डाइनिंग का एरिया हो, चाए वो आपके टीवी यूनिट का एरिया हो, चाए आपने कीचिन में ही कुछ क्यों न लिया हो, तो और और जारू डाले कि आप उस जगे को अच्छी तरह से क्लीन करेंगे, and yes, decluttering is also very important to organize their home. जैसा कि organization का कोई exam नहीं होता है, कि जिसमें हम बैठे और पास कर गए, ये एक ऐसा प्रोसेस है, जहां पर हमें रोज ही अपना काम करना पड़ता है, और खुद को मिखारना पड़ता है, जैसे हम kitchen में काम करें, तो कुछ rule को जरूर फॉलो करें, कि हर meal के बनाने के बाद, हम अपने kitchen counter top और gas top को अच्छी तरह से clean करें, ताकि जब next बार हम यहाँ आप खाना बनाने के लिए आएं, तब ये kitchen पूरी तरह से तयार हो, और जब हमारा kitchen clean रहता है, तो हम ऐसे ही motivate हो जाते हैं, यानि नास्ता बनाने के बाद, आप अपने kitchen को clean करें, सभी के lunch करने के बाद, अपने kitchen को अच्छी तरह से साफ करें, और रात को सोने से पहले, तो ये काम करना काफी ज़्यादा important है, एक और ओल kitchen का ये भी है, कि आप अपने spatula वेगरा को रखने के लिए, इस तरह का spoon rester का use करें, अगर आपके पास इस तरह का spoon rester नहीं है, तो यहाँ पर आप कोई plate का use कर सकते हैं, अगर करने से kitchen में आपके जगह जगह पे दाग नजर नहीं आएंगे, और आपके clearing का time काफी जादा कम हो जाएगा, तो kitchen की cleaning को आपको कितना time देना है, यह completely आपके उपर है, जैसे मैं जब भी रोटी बनाती हूँ, या morning का हो breakfast, या रात का breakfast हो, उसे बनाने के लिए, चकले बिलने के नीचे, एक kitchen towel को जरूर रख भी हूँ, जितने भी आटवेगरा गिरते हैं, इसमे बिलते हैं, और उसे बाद इसे clean करना मेरे लिए काफी जादा easy हो जाता है, मेरे इतनी बताने के बाद भी हम सभी को problem रहती है, कि हमें अपने आप यह time नहीं मिलता है, क्योंकि हमारा जाला समय हमारे kitchen में जाता है, तो kitchen की time को आप अपने हिसाब से कम कर सकते हैं, और वो त इस चीज की planning मैं एक रात पहले ही तै कर लेती हूं, मंडे को क्या बनने वाला है, यह मैं एक बिन पहले ही डिसाइट कर लेती हूं, और अरव को टिफिन में क्या देना है, यह मेरे दिमाग में हर समय फिट रहता है, और इसका मैं आपको दिखाती है, ज़ दिन उसे अलग जाते हैं, और ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि मुझे पता है कि बच्चों को एक healthy way में एक बहुती delicious टिफिन में कैसे दे सकती हूं, तो ओनियन प्राठा उसे काफी जता पसंद है, तो कभी ओनियन प्राठा हो गया, कभी गार्लिक प्राठा हो गया, कभी पूरी भाजी हो ग करके हर दिन अलग अलग पोशन को हम क्लीन जरूं कर सकते हैं, जैसे मंड़े को आप लिविंग रूम का एरिया ले लिजे, ट्विस्टे को किचन ले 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 जे, वेटन स्थे को आप बेडरूं क्लीन कर लिजे, धर्टे को आप को वाड़रब को अच्छी तरह से और नाइ यही चीज़ा हमारे बात्रूं की क्लीनिंग के साथ होता है, मैं जब भी नहाने जाती हूं, सावर लेनी से पहले मैं दो मिनट अपने बात्रूं क्लीन में जरूर डालती हूं, रेड़ वाला हारपी डालके फ्लोर क्लीन करती हूं, और जो भी साबन वराए एरिया रहता है वहाँ भी चीज़े अगर बिगड़ गई है तो वहाँ मैं सारी चीज़ों को ऑगनाइस करेती हूँ And most important बात कि कभी भी खुले वे कपड़े को आप बातरूम में ना छोड़े ये कुछ ऐसे आदते हैं जो आपको ऑगनाइस तो बनाएगी बनाएगी प्लस आपके घर को एक neat and clean look देने में भी काफी जादा help करता है So that's all for today अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो जाते जाते इस वीडियो को like का button प्रेस करना ना भूले अगर आप मेरी चैनल के पहली बार आए है तो ज़रूर से subscribe करें मेरी चैनल को ताकि आपको इस तरह की useful videos हमिसा मिलती रहे and yes comment करना ना भूले आपके comment मुझे काफी जादा motivate करते और जादा videos बनाने के लिए तो चलिए मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलूंगी न्यूव वीडियो के साथ useful videos के साथ तब तक के लिए बाबाई